दोस्तो PCS Academy में मैं आप सबी लिगों का स्वाकत करता हूँ और दोस्तो सबसे पहले तो आप PCS Academy को सब्सक्राइब कर लीजे और चैनल पर जैसे YouTube पर आप डालेंगे PCS Academy तो इस तरीके से खुल कर आएगा और इस लाल बटन पर सब्सक्राइब वाले बटन पर इस तरीके से जो चीजे हैं सब्सक्राइब बटन के बाद में बेल बटन को आप लोग जरूर प्रेस करिए और वो भी all में आप लोगों को set करना है जिससे time पर notification आप लोगों को मिलती रहे ठीक है और UPPSS मेंस 2022 और 2023 के लिए बैचेश चल ला है तो जो लोग भी अपना इच्चो को join कर सकते हैं ठीक है join करने के लिए जो number है 9140085178 इस number पर message करके आप लोग जानका लिए सकते हैं आईए शुरू करते हैं तो निबंद आपको 700 सब्द सीमा में आप लोगों को लिखना है 700 word में आप लोगों को लिखना होता है निबंद को और यह जो निबंद है निबंद जैसे देखे कोई भी निबंद है लिखने से पहले कुछ साओधानियों को ध्यार में रखना होता है कि जैसे जो grammar की गलतियां है वो आप से नहीं होनी चाहिए जो introduction पार्ट है, body पार्ट है, conclusion पार्ट है तो तीनों में एक एक quotation कविता श्लोक, movie के gate bowl इन सारी चीज़ों को भी add करिए और जो एक निबंद होता है, निबंद में proper तरीके से आप flow chart का भी उपयोग करिए, diagram का उपयोग भी करिए और points के format में भी आप चीज़ों को add कर सकते हैं जिससे आपका प्रस्तुतिकरण जो होता है, presentation जो होता है वो आपका अच्छा हो जाता है तो जो आज का निबंद है, उसको बहतर तरीके से लिखने का प्रयास करिए और जो answer writing की practice कराए जा रही है दोस्तों और निबंद की भी practice जो है, आप लोग day by day जब भी आपको दिया जाता है चैनल पर और ग्रूप में, तो आप लोग उसको उसी दिन कर लिया करिए ठीक है, जो यह निबंद है दोस्तों, निबंद को बहुत ही अच्छी तरीके से लिखे इसके PDF आप लोगों को जो पेड ग्रूप चल रहा है 2020 का, उसमें आप लोगों को मिल जाएगी और 2020 और 21 का, दोनों में प्रोवाइड कर दी जाएगी और यह वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा वीडियो को शेर भी करा दीजेगा शेर आप लोग फेस्बूक और वाटस अप ग्रूप जो भी आपके फोन में हैं उसके माध्य हम से कर सकते हैं जिसे दूसरे लोगों को भी यह फायदा मिल सके आईए जो आज का निबंद है निबंद को आज हम लोग बहुत इची तरीके से देखेंगे तो देखें भारत और कैशलेस अर्थवेस्था तो सबसे पहले बात यही होती है कि आखिर कैशलेस अर्थवेस्था होती क्या है आखिर कैशलेस एकनॉमी जो है नगदी रहित अर्थवेस्था क्या होती है तो सिधा से मतलब आप लोग इसका मतलब भी सभी लोग जानते ही होगे कि जहां पर ध्यान रखिएगा जहां पर जो पैसे का लेने जो है वो नोट और सिक्कों के माध्यम से ना होकर डेविट कार्ट और क्रेडिट कार्ट या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यूपी आई के माध्यम से हो उसी को कैसलेस अर्थवियस्था कहते हैं जैसे भारती समाज को पूर्ण रोप से नगदी अर्थवियस्था में हो इसलिए ध्यान रखिएगा इसलिए कैसलेस अर्थवियस्था को लाया गया है भारती अर्थविवस्था को क्या है जो इन्यन एकनॉमी है तो इन्यन एकनॉमी को नगदी पर जुर निर्भारता है ठीक है तो उस निर्भारता को कम करना इसी लिए प्रदान मंतरी जी ने आट नॉम्बर 2016 को एक हजार और पांसो के नोटों का भिमुद्री करना किया था बंद किये थे इस दिन से आट नॉम्बर 2016 से एक हजार और पांसो के जो नोट थे उनका वो प्रचलन में नहीं थे अब वो लीगल टेंडर नहीं रहेंगो इस दिन से तो इसका उदेश ही क्या था उदेश ही ये था कि जो भारती अर्थवेस्ता है उसको ध्यान रखियेगा नगदी रहित करना मतलब सारी के सारी चीज़ें जो भी लेन्देन हो जो भी आप पेमेंट करते हैं वो उनलाइन प्लैट्फॉर्म के माध्यम से करें इलक्रॉनिक की का प्रियोग करके अप इलक्रॉनिक हस्तांतरान के माध्यम से चीज़ों को करें नगदी रहित ले ने इनको बढ़ावा देने के उद्देश के लिए यह जो बिमुद्रिक करण किया गया था इसी चीज़ के लिए कह गया था डिजिटल इंडिया का यह हिस्सा मना आता है कि डिजिटल इंडिया को अगर सफल बनाना है तो आपको जो कैसलेस अर्थविस्ता है उसको पूर्ण रूप से अपनाना होगा ठीक है तो यह हिस्सा मना आता है अब देखिए जो नगदी रहित पुणाली है ठीक है ध्यान रखिएगा जो नगदी रहित पुणाली होती है तो उसके भारती अर्थिवरस्ता पर पढ़ने वाले सकरात्मक कदम कौन कौन से थे, सकरात्मक परभाव कौन कौन से थे तो अब यक mercury करके हम लोग यक Already करके चीजों को देखेंगे देखें पहली चीज क्या है कि लेनेन अच्छा होता है सच होता है पारदाशी होता है इसमें भाई जो चोरी है या इधर उधर नहीं होता है ठीक है गोपनीता नहरेती है और आप जो भी चीज़े करते हैं वो बैंक के माध्यम से करते हैं चोरी कम होती है आएकर जो इंकम टैक्स जो होता है वो सरकार को अधिक मातरा में मिलने लग काले धन पर भी वार होती है और ब्रस्टा चार पर लगाम लगती है काले धन पर किस तरीके से लगती है कि भाई अगर कोई ब्लैक मनी रखा है तो अब अगर सौसो जो आपके हजार के नोट है और पांसो के नोट है अगर वो legal tender नहीं है तो उस दिन से वो बेकार हो जाते हैं कागज के सुरूप हो जाते हैं तो फिर वो जो money है वो बेकार हो जाते है ठेक है बेस्टाचार जो लोग करते हैं उस पर भी लगाम लगती है जो आएकर भी भाग है आएकर income tax department जो होता है उसकी निगरानी भी असानी से कर सकता है क्योंकि जो भी transactions जो होते हैं वो आपके online platform के माध्यम से होते हैं banking चेतर के माध्यम से होते हैं तो होता क्या है उन्होंने data देखा किस किस ने कितना transaction किया है क्या नहीं किया है लेंदेन हो रहा है तो इन चीजों पर निगरानी बहुत आसानी से रखी जाती है ये बहुत अच्छी बात है अगली चीज क्या है लेंदेन में आसानी होती है भाई अगर आपको दस जार रुपए किसी को देने हो तो आप बैंक में जाकर पहले या तो उसको कैशमनी दीजिजए जाकर उसके घर पे थेखे है थोड़े दिल के मान लेजए कि आपके दोस्त का घर जो है वो आपके घर से 45 किलमेटर दूर है अब इतने में क्या हुआ कि आपको 10 जार रुपए देने है उसको अब या तो आप जो है उसको कैश दीजी जाकर 45 किलमेटर का सफर करिये तब जाएए और एक माद्ध हम है कि आप बैंक के माद्ध हम से अपने फोन पे या गूगल पे या अन्य जो प्लेटफॉर्म है अन्य एफटी और सम्पियस जो भी मतलब कई प्लेटफॉर्म होते हैं तो उनके माद्ध हम से ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करके आप मिनिटों में पैसे को अपना ट्रांसफर कर सकते हैं लेकिन इसमें आपका एकाउंट बेवरा उबहें के पास में होगा ही होगा तो ये अच्छा ही होती है तो जो लेनेन होता है आसानी हो जाती है और समय की बचचत भी होती है योजना जैसे मान लेजे किसी जो सरकारी योजना है उसका लाब जो है लाबहरती को सीधे खाते में मिल जाता है अब अगर ऑनलाइन ट्रांसफर के माध्यम से नहीं देते हैं अगर कैस देते हैं तो बीच में अगर मान लेजे दो बीचोलिये हैं या बीच में जो सपोर्ट करने वाले बेकते हैं अगर वही बीच में पैसा खाने लगे देने के लिए तो फिर दिक्कत खड़ी हो सारे के सारे ट्राजेक्शन जो हैं, अगर ऑनलाइन होंगे तो फिर ये समस्याएं नहीं रहेंगी, और क्या है, जैसे जाली नोट हैं, खोटे शिक्कें हैं, इन पर भी नियंतर लगेगा, चीक हैं, कि भई ये चीजें जब होंगी ही नहीं, होंगी भी तो बहुत कम मातरा मे होंगी ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजेक्शन जो होंगे ओनलाइन प्लैटफॉर्म के माध्यम से ही होंगे और क्या है निवेस के लिए एक अच्छा महाल भी बनेगा और सुसासन इस सापित करने में भी यह मददकार साबित होगा तो यह आपके जो नगदी रहित पढ़ाली होती है तो नगदी रहित पढ़ाली के अर्थविस्ता पर पढ़ने आले सकारात्मक कदम है अब देखे नकरात्मक कदम कौनकों से है अब जैसे भारती कट रजेक्शन मातर साथ दिनों में हो गया था 2017 में ध्यान रखिएगा 2017 में इंटरेट यूजर्स की संख्या जो है वो 45 करोर थी भारत में तो ये कुछ डेटा है जो निबंद है निबंद में आइट करने के लिए अगली चीज़ क्या है भारत में कैसलेस अर्थवियस्था की बाधाएं कौन-कौन से हैं कौन-कौन से चुनोतिया हैं कौन-कौन से अर्चने हैं तो अब एक ही करके उनको भी देखते हैं जैसे भारत जैसे बड़े देश में बहुत सारी देखे हमारे हाँ जो भारत की अबादी है लगभग अगर वरतमान तक देखेंगे तो 135 करोड तक पहुच गई है ठीक है 135 है 37 राउंड सम्थिंग अब इतनी बड़ी अबादी में और जो हमारा जो देश है वो बिकासिल देश है करसी परधान देश है और इसमें क्या है कि जिसे जो इंटरेट के उपलब दता है आप शहरी शेत्रों में जाएंगे तब तो ठीक है लेकिन ग्रामेड शेत्रों में जाएंगे तो यही जो इंटरेट के उपलब दता है वही नहीं इसके साथ में आपको ऑनलाइन ट्राजेक्शन के लिए अच्छी इंटरेट का अच्छी स्पीड का इंटरेट चाहिए और इसके साथ में आप सोचके देखिए किसी ग्रामेल बेक्टिको अगर फोन पे या गूगल पे इन सारी चीजों की जानकारी नहीं है तो अनलाइन ट्राज भी होते हैं यहाँ पर कहने का मत्ताग पर यही है कि जो इंटरेट के उपलब्धता है वो हमारे हाँ अभी भी वर्तमान में सरवत्र नहीं है अब धीरे धीरे चीज़े ठीक हो रही है और जो एक बिती साचारता होती है ध्यान रखिएगा एक फिनेंशिल एजुकेशन जो होती है ठीक लिँगे फोन पे किसी को चलाना ही नहीं आता या ओनलाइन ट्राजेक्शन बांकिंग आउनलाइन बांकिंग के माध्य हम से आप किसी को नहीं पता तो वो चीज़ें इस तरीके से नहीं कर सकता तो यह भी एक बहुत बड़ी समस्या है अब हमारे देश में लगबग तीस परसेंट अबादी केवल इंट्रेंट का उप्योग करती है अब आप सोच के देखिए कि इतनी बड़ी मातरा में जो हमारे हाँ देश के लोग जो हैं वो अभी इंट्रेंट से अच्छूते हैं ठीक है तो और क्या अन समस्य है जो कैसलेस एकनॉमी या कैसलेस स्मार्ट फोन की भी कमी है हमारे हाँ अभी भी जो गाओं का देश ही कहा जाता है और स्मार्ट फोन की हमारे हाँ बहुत ज़्यादा कमी है च्छतिस परसेंट लोगों के पास भारत के कुल लोगों की संख्या में च्छतिस परसेंट लोगों के पास अभी स्मार्ट फोन है बाकिक लोगों के पास में नहीं आप सूच सकते हैं कि ये चीजें बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली करते हैं और क्या है कि जैसे इंटरेट की धीमी गती भाई इंटरेट जहां पर उपलब्द भी है जो ग्रामील छेत्र हैं सहरी छेत्रों में जो बाहरी वाले छेत्रों जो होते हैं तो उनमें अगर इंटरेट की स्पीड मिली भी है तो बहुत धीमी है जो उसका पेज लोन होने का जो समय होता है 5.5 सेकेंड होता है जबकि चाइना में या अन्य देसों में क्या है चाइना में जैसे 2.6 सेकेंड है अन्य देसों में बांगला देस और अन्य जगों का डेटा अलगा लगा लेकिन भारत से ज़्यादा ही कम ही है ठीक है तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर जो इंटरेट की स्पीर है उसका भी इश of sale मशीनों की कमी की जैसे जहां पर आपने देखने होगा कि जहां पर आप कार्ड शॉयप करते हैं या मशीने जिनके माद्धे हम से अप sale होती है ठीक है तो ऐसी मशीनों की भी हमारे यहां कमी है कहा जाता है कि यह आकड़ा है कि दस लाग की अबादी पर 856 मसीने हैं तो आप सोच सकते हैं कि कितनी कम है एक मुद्धा और बनता है कि डाटा की सुरक्षा चीक है डाटा की सुरक्षा क्योंकि सेंधमारी बहुत ज़्यादा होती है अब मान लिए किसी ने फोन पे एप या गूगल पे या इन ही एपों का इस्तमाल कर रहा है इनमें भी सेंधमारी होने लगी है तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या पैदा होने लगी है अगली चीछ क्या है साइबर सुरक्षा कि जैसे 2017 में ये कहा गया था कि SBI की लगभग 32 लाख डेविट कार्ट और क्रेट कार्ट चोरी हो गए तो ऐसी समस्या अगर आप अगर जिनका डेटा लीक हो रहा है या जो क्रेट कार्ड है डेविट कार्ड है अगर वही इस सरीके से चोरी हो जाएंगे तो ये बहुत बड़ी समस्या एक साइबर जो सुरच्छा होती है जो साइबर हमले है ये भी कैसलेस एकनॉ कोमी के सामने अपनी बाधाउट पनक करेंगे और क्या है कि जिसे हमारे यहां ऑनलाइन दोखा धड़ी भी होती है फ्रॉड बहुत ज़्यादा होता है तो होता क्या है कि मौलवेर के माद्धियम से एक सॉफटर के माद्धियम से आपके फोन को पूरा हैक कर लेते हैं अपके यह बहुत बड़ी समस्या है अगली चीज क्या है अगली चीज है कि लोगों तक पहुँच कम लोगों तक पहुँच कम का अर्थ यह होता है कि जैसे जो कैसलेस एकनॉमी है अभी हमारे यहां बितीश हमावेशन हुआ है लेकि बितीश हमावेशन अभी पूरी तरीके से न तो हमारे यहां क्या है भाई मोसली अबादी जो है वो गाउए बसती है अब बैंकिंग बसाएं जो है बैंकिंग सिस्टम जो है अब दीरे दीरे उसका परसार परसार हो रहा है परसार हो रहा है विस्तार हो रहा है लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो इन चीजों से व बिदा हैं वही नहीं पहुच पा रहे है चैक कैं और एक चीज और होती है कि जागरुखता ही नहीं है बहुत सारे लोग अभी भी ग्रामेड शेत्रों में आप लोग जाएए तो बहुत सारे लोग है अभी भी उनके अंदर माल सकता यही बनी ओ जागडों को नहीं हैं वो लोग कि भई हमें बेंक में पैसा रखना है वो लोग सुस्ता है मैं अपने घर में ही भहिया उसको जमीन के नीचे गाल कर या जिस तरीके से भी जहां भी नोगो ठीक लगता है वो अपने घर पर रखना सरकार के दोरा कदम कौन कौन से जो कैसलेस इंडिया है या कैसलेस अर्थबिस्ता है या कैसलेस भारत है तो उसको बढ़ाने के लिए उसका विस्तार करने के लिए सरकार के दोरा कौन कौन से कदम उठाए गए है तो दिखी सबसे पहले चीज़े है कि सरकार के द्वारा एक एप को लाँच किया गया था मोबाइल एप जिसको भीम एप भी कहा जाता है ये आपका UPI आधारित ये सेवा होती है जिसके माध्यम से आप सारे ट्रांजेक्शन कर सकते हैं UPI का फिल्वाम क्या होता है जूनिफाइड पेमिंट इंटरफेस ठीक है तो इसको सुरुआत किया गया था भीम एप को 30 दिसंबर 2016 को अगली चीज़ क्या है तेज आप लोगोंने सुना होगा सर्च इंगर जो होता है गूगल तो गूगल के दोरा 18 सेप्टेंबर 2017 को इसको स अब पेमिंट रसीब भी कर सकते हैं और किसी को सेंड भी कर सकते हैं और क्या है कि जिसे सरकार के दोरा 30 साच चर्था का भी प्रावदान रखा गया डिजिटल भारत मिशन के तहत सभी को साच चर्था जो ऑनलाइन इंटरनेट ये सारी चीजों के बारे में जानकारी दी ज जा रही है लोगों के अंदर जागरोकता फैलाई जा रही है और कई चीजें सरकार के दोरा उठाई गया हैं कि जिसे ये वालेट कमपनिया हैं जैसे ये पैसा ट्रांसफर करवाते हैं अगली चीज क्या है अगली चीज ये है कि सरकार के दोरा यूपी आई आधारे जैसे यूपी आई यूनिफाइड जो आपका यूनिफाइड पेमेंट गेट वेज होता है ठीक है तो इसको टू पॉइंट जीरो नाम दिया गया था ठीक है इसको बनाया गया था एनपी सी प्लस SBI दूनों ने मिलकर बनाया था NPCI क्या है National Payment Corporation of India ठीक है और SBI State Bank of India दूनों ने मिलकर इस UPI 2.0 को लाया गया था अब इसमें बहुत सारी सुविधाएं इस UPI 2.0 के माद्धे हम से देगे जैसे overdraft account को link करना one time mandate ये सारी के सारी सुविधाएं जो हैं और बहुत सारी सुविधाएं जो इन सुविधाएं को UPI 2.0 के माद्धे हम से दिया गया था अब देखे जो आपका cashless economy है उसके आपने सकरात्मक नकरात्मक क्या होती है सरकार ने कब सुरू किया इसका उदेश ही क्या था और इसकी कमिया क्या थी अबाधाएं क्या है सरकार के द्वारा कौन कों से कदम उठाए गए हैं कुछ कदम अगर आपको भी आपके माइंड में आता है तो उनको भी आप बताईए और निसकर्स में ध्यान रखिएगा निसकर्स में बेहतर तरीके से चीजों को आप लोगों को लिखना है तो निसकर्स को आप लोगों को बेहतर तरीके से लिखना है निसकर्स में क्या है कि निसकर्स में आपको इस तरीके से बताना है कि जैसे जो हमारा समाज है समाज को बदलना होगा एक नगदी अर्थब्यस्ता से नगदी रहित अर्थब्यस्ता में जिससे जो समाज है समाज में जो लोग हैं लोग अच्छे तरीके से अपने कारियों को कार सके हैं अर्थब्यस्ता को अर्थब्यस्ता में ब्रद्धि लाना जिससे सारे सारे ट्राजेक्शन जो है ऑनलाइन होने लगे तो सरकार को भी फाइदा होने लगेगा इन्यन एकनॉमी जो है वो गुरूम करेगी अगली इसी में आप लोगों को निसकर्स में सारी की सारे पॉइंट्स देने हैं जिससे समाच की पुरानी आदतों को जिसे एक पुरानी आदत है कि भाई पैसा हम बैंक में जमा नहीं करेंगे ठीक आनलाइन हम क्यों ट्रांसफर करें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और सुरक्षित नहीं है तो इन सारी चीजों को बदलना क्योंकि दिखिए समाई के अनुसार दुनिया के साथ चलना ये बहुत ज़्यादा जरूरी होता है एक पारदर्शी जो ट्रांजेक्शन जो होता है पारदर्शी बेवस्था जो होती है पैमेंट की उसको अपनाना और सभी लोगों को अपनाना जो भी लोग है इस तरीके स से अपने सकर्स को बहतर तरीके से देने का प्रयास करिए और कुछ पॉइंट से अगर आपको भी लगता है अलग से ठीक लगता है तो उनको भी एड़ कर दीजे ठीक है तो अच्छा